इस वीडियो में हम जानेंगे मॉड फंक्शंस पर लिमिट्स कैसे अप्लाई होती है, बट उससे पहले हम जानेंगे मॉड फंक्शंस होते कैसे हैं। मान लीजिए मॉड एक्स अगर आपको दिया है और यहाँ पर x की वैल्यू अगर कुछ भी होती है, लेट सपोज थ्री होती है, तो मॉड के अंदर जो थ्री है उसकी वैल्यू फाइनल थ्री होती है। अब एक और एग्जांपल सपोज करते हैं, मान लीजिए आपको मॉड एक्स दिया है और यहाँ पर x की वैल्यू आपकी दी है नेगेटिव थ्री, तो इस मॉड के अंदर अगर नेगेटिव थ्री वैल्यू होगी तो ये बाहर निकलकर ऑलवेज थ्री हो जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम कोई भी नेगेटिव वैल्यू को इस मॉड के अंदर अगर रखते हैं तो वो ऑलवेज बाहर आके एक पॉजिटिव वैल्यू बन जाती है। तो चलिए आइए एक लिमिट का एग्जाम्पल देखते हैं। मान लीजिए एक लिमिट आपको दी गई है, limit x tends to three mod x minus two. अब सबसे पहले आप डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन हमेशा पुट करेंगे। आपको यहाँ यह नहीं देखना है कि ये कोई लिमिट का सवाल है, बस आपको यही देखना है कि ये एक लिमिट का सवाल है। आपको ये नहीं देखना है कि यहाँ पर मॉड लगा हुआ है, रेडिकल फंक्शंस है, कुछ नहीं। आज हम मॉड के बारे में बात कर रहे हैं, सिंपल आपको डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करना है वैल्यू को। तो डायरेक्ट सब्सटीट्यूट करते ही three minus two which is equal to mod one, mod one आया वैल्यू यहाँ पर आपकी, और मॉड वन की बाहर वैल्यू निकल कर वन आ जाएगी। अगर ये नेगेटिव वन भी होता, अगर किसी भी तरीके से यहाँ पर नेगेटिव वन वाली सिचुएशन भी बनती तो भी वो बाहर निकल के वन ही बनता। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का आंसर आपका वन आ गया। एक और एग्जांपल देखते हैं। मान लीजिए लिमिट आपको दी गई है x tends to nine और आपको क्वेश्चन है x four, x square minus four. तो इसे आप कैसे सॉल्व करेंगे? हम सबसे पहले डायरेक्ट वैल्यू पुट करेंगे, nine square minus four. So ये हुआ eighty one minus four and eighty one minus four which is seventy seven. So mod में सेवेंटी सेवन है, तो जो भी अंदर वैल्यू है जस्ट उसकी पॉजिटिव वैल्यू आपको यहाँ लिखनी है which is seventy seven, simple positive. So positive value ये आई है और यही इसका करेक्ट आंसर है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं, लिमिट x tends to अगर आपको ज़ीरो दिया गया है एंड आपसे पूछा है mod x divide by x क्या होगा, आप कहेंगे ऊपर की साइड में ज़ीरो को पुट करता हूँ एंड नीचे पुट करता हूँ, ऊपर भले कुछ भी वैल्यू हो अंदर वाले की आपकी पॉजिटिव वैल्यू निकल कर आएगी which is zero, divide में ज़ीरो है ही, तो ये एक इनडिटर्मिनेट फॉर्म हुई है, तो इसे हम इस तरीके से सॉल्व नहीं कर सकते। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ज़ीरो का पहले हमें एक नेगेटिव पुट करना पड़ेगा, यानी ज़ीरो से थोड़ी छोटी वैल्यू को हमें पुट करना होगा। लेट सपोज अगर हमने ज़ीरो से थोड़ी छोटी वैल्यू को पुट किया, मान लीजिए नेगेटिव ज़ीरो पॉइंट वन हमने वैल्यू पुट किया, ठीक है, नेगेटिव ज़ीरो पॉइंट वन वैल्यू को हमने यहाँ पुट किया, डिवाइड में भी सेम वैल्यू को हम पुट करेंगे which is negative zero point one. ऊपर आपने देखा कि ये मॉड में है तो जो भी वैल्यू होगी वो बाहर निकल के पॉजिटिव हो जाएगी, बट नीचे आपके सेम रहेगी। ये दोनों कैंसिल आउट होकर आपस में वन बचता है इनका, बट यहाँ नेगेटिव साइन था तो हमने ये नेगेटिव लगा दिया। तो जब हमने ज़ीरो नेगेटिव रखा तो इस तरीके से हमारे पास नेगेटिव वन आया, ठीक है। अब हम लिमिट से जो जो ज़ीरो की वैल्यू है उससे थोड़ी सी बड़ी वैल्यू रखते हैं विच इज़ ज़ीरो पॉइंट वन. तो मॉड में ज़ीरो पॉइंट वन हमने यहाँ वैल्यू रखी, ज़ीरो पॉइंट वन डिवाइड में रखी। ऊपर कुछ भी वैल्यू हो वो बाहर निकल कर पॉजिटिव आती है और इन दोनों का फ्रैक्शन का आंसर वन होता है। तो इस तरीके से जब हमने ज़ीरो पॉजिटिव यानी ज़ीरो से थोड़ी बड़ी वैल्यू रखी तो हमारे पास वन आया। इस तरीके से हमने यहाँ पर वैल्यू तो फाइंड कर लिया, बट लिमिट हमें कैसे पता चलेगी? तो इसकी जो लिमिट है वो सेम नहीं आ रही है, इसकी नेगेटिव वन है, इसकी वन है, तो इसकी जो लिमिट है वो डज नॉट एग्जिस्ट होगी, यानी कि एग्जिस्ट ही नहीं करेगी। अगर ये दोनों आंसर सेम आते तो हाँ लिमिट उसी की ओर अप्रोच कर रही होती और वही आपका आंसर होता, बट यहाँ दोनों डिफरेंट वैल्यूज़ आ रही हैं, नेगेटिव एंड पॉजिटिव की वैल्यू जब हमने निकाली तो इस तरीके से ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। एक और क्वेश्चन देखते हैं, लिमिट एक्स टेंड्स टू, अगर आपको फाइव पॉजिटिव दिया है, पहले से ही आपको कह दिया है कि फाइव पॉजिटिव आपको दिया है, क्वेश्चन आपको दिया है x minus five divided by x minus five. सीधा सीधा आपको यहाँ पर दिख रहा है कि आपको ज़ीरो वाली जो वैल्यू है ज़ीरो बाई ज़ीरो की फॉर्म मिलेगी अगर आप डायरेक्ट फाइव को सब्सटीट्यूट करेंगे, बट हमें यहाँ पर फाइव को सब्सटीट्यूट करना ही नहीं है, हमें तो फाइव से थोड़ी बड़ी वैल्यू को पुट करना है। बट उससे पहले आपको करना क्या होगा कि आपको ये जो x माइनस फाइव दिया है इसको आपको दो वेज में लिखना पड़ेगा, यानी इस पूरे फ्रैक्शन को। फर्स्ट ऑफ ऑल आप प्लस एक्स माइनस फाइव को रखेंगे, मतलब कि ये जो मॉड होता है मॉड एक्स, ये दो पार्ट्स में डिवाइड हो सकता है। अंदर का जो एक्स रहता है वो पहले से ही प्लस एक्स हो सकता है या माइनस एक्स हो सकता है, बाहर आके ही वो एक्स बनता है, बट मॉड के अंदर आप पॉजिटिव एंड नेगेटिव दोनों वैल्यूज रख सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने एक बार पॉजिटिव एक्स माइनस फाइव लिया, आ, इसे नहीं लिखना सॉरी, और एक बार हमने नेगेटिव एक्स माइनस फाइव लिया। यहाँ पर जो फाइव की वैल्यू है वो मतलब जो x की वैल्यू है वो पाँच से बड़ी रहेगी, ठीक है, और यहाँ जो वैल्यूज़ रहेगी वो पाँच से छोटी रहेगी x की वैल्यूज़। तो अब इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आइए देखेंगे। अगर हमने लिमिट फाइव पॉजिटिव रखा, मतलब पाँच से थोड़ी सी बड़ी वैल्यू अगर हमने पुट करी, तो ये 5.1 point one minus five which is zero point one and zero point one का मॉड 0.1 ही रहेगा, एंड डिवाइड में सिंपल x माइनस फाइव है, यानी 5.1 point one minus five which is again zero point one, इसका आंसर वन आता है। तो इधर फाइव पॉजिटिव रखने पे तो वन आ रहा है। अब लिमिट फाइव नेगेटिव रख कर देखते हैं। अगर मान लीजिए हमने फोर पॉइंट नाइन समथिंग कुछ रखा, मतलब अभी तो हमने फाइव पॉइंट वन रखा, हम इसे थोड़ी सी और छोटी वैल्यू रखते हैं तो हमें नेगेटिव ज़ीरो पॉइंट वन देखने को मिलेगा। बट ऊपर मॉड लगा हुआ है, आप ये ध्यान रखेंगे कि ऊपर आपको मॉड देखने को मिल रहा है, बट जो सेकंड चीज़ है वहाँ पर हमने सब्ट्रैक्ट भी लगा के रखा है, तो बाहर एक सब्ट्रैक्ट का निशान और लगेगा, 0.1 भी नीचे ही आएगा सेम। ऊपर वाला ये टर्म तो बाहर देखिए पॉजिटिव हो जाएगा मॉड से बाहर निकल के, बट बाहर इसमें माइनस लग जाएगा, तो इस तरीके से इसका आंसर नेगेटिव वन आ जाएगा। प्रीवियस क्वेश्चन में भी हमने यही देखा कि जब दोनों अगर ये सेम नहीं होते हैं तो ये वैल्यू जो लिमिट की होती है वो does not does not exist, यानी कि एग्जिस्ट नहीं करती है, जिसे हम डी एन ई से भी शो करते हैं। तो इस तरीके से ये लिमिट भी एग्जिस्ट नहीं कर रही है। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही था कि हम मॉड फंक्शंस को कैसे सॉल्व कर सकते हैं।
It's not a game, it's a rage thing.